हलो डियर स्टूडेंट्स तो आज हम डिस्कुस करेंगे कि साइस क्या होना चाहिए कोनॉमिक साइस क्या होना चाहिए कोड डायमेटर का राइट ना कि जो हम लोग ने last lecture में जब हमने गूशो Kelvin किया था तो इस gradient में हमने यह देखा था कि जो आपका gradient है किसी भी conductor में या किसी भी cable में कहां पर minimum है और कहां पर maximum है यदि मैं बात करूँ तो gradient की value मैं ने आपको क्या बताया था X natural log of capital R by R, ठीक है, आपका small r क्या था, conductor का diameter था, capital R क्या था आपका, small r क्या था आपका, radius of conductor, और आपका जो capital R था, capital R क्या था वहाँ पर, कि inner radius of the sheet था, ठीक है, और किसी x distance पर हम लोग ने gradient की value निकाली थी, और v आपका potential था, तो यहाँ पर अगर मैं बात करूं, तो इसका minimum और maximum values calculate की गई थी, कि अगर x की value r हो, मतलब surface था, यह conductor का surface था, surface of conductor में, जो आपका जो gradient की value थी, वो सबसे जादा थी, ठीक है ना, जो gradient की value थी, वो सबसे जादा थी, और यह जो आपकी maximum value आई थी, उसको कैसे define किया यह था, v upon r, natural log of capital R by R के साब में, इसी तरीके से इसका minimum value कब था, जब आपका x की value क्या था, capital R, means inner radius of the sheet, तो आपने g minimum की value क्या देखी थी, g minimum आपने देखा था, v upon r, natural log of capital R by R, यह आपने देखा था, अब अगर में बात करूं, तो maximum value होनी चाहिए, stress की, maximum stress की जो value होनी चाहिए, वो जितना हो सा के कम से कम होना चाहिए, ठीके, जब आपका voltage, और sheet का जो diameter R है, यह दो चीजें क्या है, इसमें, fixed है, तो सिर्फ जो varying parameter आपका क्या है, core diameter, core diameter आपका क्या है, यह क्या है, core का radius है, conductor core का, इसी से आप इसका diameter भी define कर सकते हैं, यदि आप इसको 2R कर दें, तो आपका क्या हो जाएगा, dia हो जाएगा, core का, तो यह जो variable है, वो क्या है, आपका R है, तो R को कुछ इस तरीके से हमें select करना पड़ता है, कि Gmax की जो value हो, वो minimum हो, ठीक है, R की value कुछ इस तरीके से हमें select करना पड़ता है, कि जो आपका Gmax आए, वो क्या हो जाए, minimum value को अप्रोच करें, ठीक है, अब यह minimum value को अप्रोच कब कर सकता है, जब आपका अगर यह जो आपका denominator है, उसको, उसमे variable parameter क्या है, R है, वेरिबल क्या है, यह यह अगर उसको DR के respect में differentiate कर दिया जाए, और equal to, अगर zero put किया जाए, तो हम उसकी minimum value find out कर सकते है, तो यहाँ पर आप देखिए, कि अगर में एक function ले लू, FR, और इस function की value हम ले ले ले, R, natural log of capital R by R, ठीक है, अगर में इसको, BFR divided by DR के respect में differentiate करो, and put it equal to zero, then you get here, natural log of capital R by R की value आएगी, this is 1, जब आप इसको differentiate कर देंगे, दोनों पार्ट को, आपका एक पार्ट यह है, दूसरा पार्ट यह है, जब आप इसको differentiate कर देंगे, then you will get value, natural log of R by R की value, आपको क्या मेलेगी, R, तो आप क्या बोल सकते है, R upon R की value क और इसकी जो suitable value होगी, that is 2.718, 2.718, तो R की value क्या होनी चाहिए, R should be, R should be capital R divided by 2.718, ठीके न, या फिर अगर इसको diameter के terms में बोला जाए, अगर code diameter या sheet diameter के terms में बोला जाए, तो हम इसको D भी लिख सकते हैं, यहाँ पे, तो क्या हो जाएगा, R equal to D upon 2.718, तो जो इसको भी अगर हम D के respect में लिखना चाहिए, तो हम इसको भी D लिख लें, और यहाँ पर भी हम capital D के terms में लिख लें, क्योंकि हम यहाँ पे code diameter की बात कर रहे हैं, तो हम इसको diameter के respect में भी हम इसको लिख सकते हैं, ठीके, तो code diameter केतना होना चाहिए, core diameter must be 1 upon 2.718 times the sheet diameter, okay, so as to give the minimum value of G max, ठीके, तो core diameter क्या होना चाहिए, 1.2718 times the sheet diameter, तो उस condition में, जो G max की value हमको मिलेगी, वो क्या मिलेगी, minimum मिलेगी, means यह जो condition होगा आपका, इस condition में आपको G max क्या मिलेगा, minimum मिलेगा,